नमस्कार दोस्तों, मैं Suvidha Gupta आज आपके साथ हूँ एक कहानी के साथ जिसका शीर्षक है केले वाली अलमारी। दोस्तों, अगर आपको यह कहानी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य करिए। साथ ही बेल बटन ज़रूर प्रेस करिए ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल सके। आइए सुनते हैं यह कहानी केले वाली अलमारी। नींद अभी पूरी तरह खुली नहीं थी, फिर खेत से ज़रा सा झांक कर देखा तो कमरे में कोई नहीं था। मैं भी यूं ही लेटी रही। तभी गली में केला बेचने वाले की आवाज़ आई, केले ले लो केले, ताज़े मीठे केले ले लो। फिर तो बस किसका बिस्तर और किसका खेस, झट बिस्तर से उठी और खिड़की की रेलिंग पर कूद कर चढ़ गई केले वाले की रेहड़ी को देखने के लिए। इतने में माँ दौड़ती हुई आई, अरे बबली कहाँ चढ़ी हुई हो, नीचे उतर, गिर जाएगी। मैंने भी ठुनकते हुए कहा, नहीं माँ, पहले केले लो फिर ही नीचे उतरूंगी। माँ ने समझाया, बेटा नानी ले तो रही है ना केले, तू नीचे उतर वरना गिर जाएगी। माँ नानी सिर्फ एक देती है, तो मुझको दो दोगी तो ही मैं नीचे आऊंगी। मैंने भी अपनी गुहार लगाई। माँ बोली, बेटा नानी सबको देगी, अगर तुझे दो दिए तो फिर बाकी सब भी दो दो ही मांगेंगे, फिर सबको कैसे मिलेंगे। मुझे माँ की बात से कोई लेना देना नहीं था, बस गुस्सा आ रहा था कि माँ मुझे दो क्यों नहीं दे सकती। खिड़की से झांक कर अब बाहर देखा तो नानी केले वाले तक पहुंच गई थी। छींट की साड़ी में नानी सिर पर थोड़ा पल्ला करके गली में निकली थी। मेरी नानी बेहद खूबसूरत थी। पूरे घर भर में उनका रौब था। रौब ना रखती तो आठ आठ बच्चों को कैसे पालती। आजकल तो एक या दो ही पालने मुश्किल होते जा रहे हैं। उस पर भी हाल यह है कि बच्चे माँ बाप पर ज़्यादा रौब जमा लेते हैं। अब कम बच्चे होने से ज़्यादा सिर चढ़े होने लगे। पहले ज़्यादा बच्चों में माँ बाप किस किस को सिर चढ़ाएं, बेचारा एक ही तो सर है। हाँ तो मैं कहाँ थी, बात केले की चल रही थी। अब नानी केले वाले से मोल भाव कर रही थी। उसने शायद पाँच रुपए के दर्जन के हिसाब से दिए। नानी ने भी दो दर्जन केले दस रुपए के ले लिए। नानी जब केले लेकर घर में घुस रही थी, उनको देखकर मेरी तो बाँछें ही खिल गईं। मैंने बड़ी सी मुस्कान की नानी को रिश्वत देने की कोशिश करी, पर नानी कहाँ टस से मस होने वाली थी।
पूरा बड़ा हॉल पार करके साथ वाले कमरे में गई और अपनी लकड़ी की अलमारी जिसमें लोहे की जाली लगी हुई थी, पहले ज़माने में ऐसी अलमारी हर घर में होती थी और उसमें ऐसा सामान रखा जाता था जिसे हवा लगती रहे और वह जल्दी ख़राब ना हो, क्योंकि तब फ्रिज नहीं होते थे। उसमें सारे केले संभाल कर रख दिए। माँ दूर से ही सारा नज़ारा देख रही थी और मंद मंद मुस्कुरा रही थी, पर मेरे चेहरे की मुस्कान अब तक गायब हो चुकी थी। मैं बड़ी ललचाई नज़रों से नानी को देख रही थी। सोचा एक कोशिश और करके देखती हूँ। खूब मटकती हुई नानी के पास गई और अपने छः साल के दिमाग में जितनी भी अक्ल थी सब लगा कर बोली, नानी बीनू बुट्टू मोना गिट्टू नीटी को तो सारा दिन केले के ही सपने आते रहते हैं, पर मुझे तो बिल्कुल नहीं आते। वैसे नानी केले कब दोगी? नानी भी हंस पड़ी और मुझे गोद में बिठाकर बोली, मेरी चंदा, मेरी सूरज, अभी केले दे दिए तो तुम सब नाश्ता नहीं करोगे, इसलिए पहले नाश्ता करो, फिर दिन में सबको केले दूंगी। मेरा तो जैसे मुंह ही उतर गया। सब जतन किए पर केला फिर ना हाथ लगा। फिर ठुनकती हुई माँ के पास गई। गाल पर एक आंसू भी लुढ़क रहा था, पर माँ पर भी कुछ असर नहीं हुआ। माँ का भी वही जवाब था जो नानी का था। बहनों, भाइयों, मामा, मौसियों के जमावड़े के साथ चुपचाप भारी मन से आधा पचाधा नाश्ता किया। दिलो दिमाग पर बस केला छाया हुआ था। माँ और नानी भी मेरा सारा तमाशा देख रही थी, पर मजाल है जो पिघल जाएं। जब देखा दोनों पर कुछ असर नहीं हो रहा तो चुपचाप रसोई घर से उठकर सब बहन भाइयों के साथ स्टापू खेलने में लग गई। बीच बीच में मेरा केले की अलमारी पर नज़र रखना जारी रहा। घड़ी में जैसे ही बारह बजे नानी की आवाज़ आई, बच्चों केला खा लो। सिर पर पैर रख कर भागी कि आखिरकार केला खाने का समय आ ही गया। नानी ने सबको बांटकर एक एक केला दिया। हम सब छह भाई बहन, चार मौसी, तीन मामा, माँ, नाना नानी और दो चार लोग नाना से मिलने भी आए हुए थे और तीन चार पड़ोस के बच्चे भी थे जो हमारे साथ खेल रहे थे। नानी ने सबको केले दिए। पूरे दो दर्जन केले एक एक करके नानी की अलमारी से सबके हाथ में चले गए। सब मज़े में केला खा रहे थे।
और मैं अंदर से उदास थी कि काश मुझे एक और केला मिल जाता। अपना तो मैं पहले ही गटक चुकी थी। जैसे ही सब बाहर दोबारा से खेलने जा रहे थे, नानी ने मेरा हाथ पीछे से पकड़कर रोक लिया और मुझे इशारे से चुप रहने को बोला। फिर धीरे से नानी ने अपने हिस्से का केला मेरी ओर बढ़ाया। दूसरा केला देखकर मैं तो नाच उठी। फिर ध्यान आया कि नानी ने भी तो नहीं खाया। नानी ने प्यार से मुझे गोद में बिठाया और मुझे केला खिलाने लगी। मैंने कहा, नानी थोड़ा आप भी तो खाओ। नानी बोली, अरे बिटिया, मेरा पेट तो तुझे खिलाने की खुशी से ही भरा जा रहा है। दूसरा केला खाकर मैं फिर से स्टापू खेलने में मस्त हो गई। इस बात को गुजरे ज़िंदगी के कितने सावन बीत गए। नादान बचपन तब सोचती थी, जब बड़ी हो जाऊंगी खूब सारे केले खरीदा करूंगी और अकेले ही सब खाया करूंगी, किसी को नहीं दूंगी। अब बाज़ार से इलायची केले अस्सी रुपए के दर्जन के भाव से चार ही खरीद कर लाती हूँ, तो लाकर मेज़ पर रख देती हूँ। कोई नहीं है मांगने वाला, ना कोई केले के लिए मान मनुहार करने वाला। कभी मैं केले को देखती हूँ, कभी केला मेरे अकेलेपन को। कोई अलमारी में छिपा कर रखने वाला भी तो नहीं है। सब मेरे ही तो हैं, चाहे जितने खाऊं, पर अब मन नहीं होता दो खाने को। कभी-कभी तो मन ही नहीं होता खाने को, और केले पड़े पड़े ज़्यादा पक जाते हैं तो पौधों में खाद बनने डाल देती हूँ। अब पता चला बचपन में चीज़ों को बांट कर खाने में जो आनंद था वह अकेले खाने में कहाँ। शायद जब तक चीज़ कम होती है तभी तक उसका महत्व होता है, पर यह बात समझने में हम सारी उम्र लगा देते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। कैसी लगी मेरी यह कहानी प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप यह कहानी पढ़ना चाहते हैं तो मेरे blog ShuddhDesiThoughts on WordPress पर जाकर पढ़ सकते हैं। उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर रही हूँ। धैर्य से मुझे सुनने के लिए आपका हार्दिक आभार। धन्यवाद।